Hello everyone, my name is Gaurav. जैसा कि आप सबको बताया, हम 8th क्लास की जो NCERT टेक्स्ट बुक्स है उसको देख रहे हैं यहाँ पर। आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बेसिकली बात करें तो चैप्टर नंबर आपके पास 4 Practical Geometry को स्टार्ट कर रहे हैं। इस Practical Geometry के अंदर बात की जाए तो यहाँ पर हम जितनी भी ज्योमेट्री के बारे में डिस्कस कर रहे थे अब तक, जस्ट लाइक देखिए इसके प्रीवियस वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर हमने बात की थी ज्योमेट्री से रिलेटेड कुछ इस तरह से कि आपके पास यहाँ पर स्क्वायर होता है, या फिर मैं बात करूँ आपके पास यहाँ पर सर्कल होता है कुछ इस तरह से, या फिर मैं बात करूँ आपके पास कोई ट्राइंगल होता है, या फिर आपके पास बात की जाए यहाँ पर कोई पैरेललोग्राम्स होता है। तो यहाँ पर हमने बहुत सारी ज्योमेट्री के बारे में डिस्कस किया था। इस वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करेंगे, मतलब इस चैप्टर्स के अंदर हम बात करने वाले हैं बेसिकली इस ज्योमेट्रीज के बारे में। यस, अभी तक हमने इस ज्योमेट्री की जो बेसिक्स नीड थी और जो बेसिक्स के कंसेप्ट थे वही चीजें हमने यहाँ पर डिस्कस कर रखी है। क्लियर? अब इस वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम इसको बनाएंगे, मतलब देखिए आपके पास अभी तक हमने क्या किया है, बेसिकली इनके प्रॉपर्टीज के बारे में समझा है, इसके जितने भी आपके पास यहाँ पे थ्योरम्स है उनके बारे में समझा है, यहाँ पर जितने भी आपके पास यहाँ पे टूल्स हैं इन सब के बारे में समझा है। बट इस वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम इसको ड्रॉ करना सीखेंगे कि किस तरीके से ये सारी चीजें ड्रॉ की जा सकती है। अब ये ड्रॉ कैसे करनी है, तो आप बोलेंगे सर ये स्केल की हेल्प से यूज ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे, हम प्रॉपरली मेजरमेंट के साथ यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। देखिए अब तक हम केवल इसकी थ्योरेटिकल स्टडी कर रहे थे। जस्ट लाइक मैं बात करूँ आपके पास एक ट्रायंगल ड्रॉ करना चाहते हैं आप यहाँ पर, जिसकी चारों की जो यहाँ पे जो इसकी तीनों साइड्स है उसके अंदर बात करें तो ये आपके पास 2 सेंटीमीटर्स है, ये भी आपके पास क्या है 2 सेंटीमीटर्स है, ये भी आपके पास क्या है 2 सेंटीमीटर्स है। तो मैं बोल रहा हूँ कुछ इस तरह से आपके पास यहाँ ट्रायंगल्स है। तो अभी तक केवल इसके बारे में हम स्टडी कर रहे थे कि आपके पास ये 2 सेंटीमीटर्स के आपके तीनों साइड से होते हैं, तो आपके पास क्या होता है यहाँ पर बात करें तो इक्विलेटरल ट्रायंगल्स होता है। यस, तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इसको ड्रॉ करेंगे। अब इसको ड्रॉ कैसे किया जा सकता है उस सभी के बारे में डिस्कस करेंगे इस Practical Geometry के अंदर। तो Practical Geometry बेसिकली आपके पास जितने भी आपके आपके ऑब्जेक्ट्स हैं, यस, आपके जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, या फिर मैं बात करूं आपके जितने भी यहाँ पे ज्योमेट्रीज है, या फिर आपके पास जितने भी आपके पास यहाँ पे टू डी स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनको किस तरह से ड्रॉ किया जा सकता है, वो सारी चीजें समझेंगे। क्लियर? तो देखिए इसको स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं इंट्रोडक्शंस के अंदर बताऊं आपको यहाँ पर कि इंट्रोडक्शंस के अंदर हमें किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है किसी भी ज्योमेट्री को ड्रॉ करने के लिए। अब चाहे ज्योमेट्री आप किसी भी ड्रॉ करें, चाहे रेक्टेंगल ड्रॉ करें, चाहे स्क्वायर ड्रॉ करें, चाहे ट्रायंगल ड्रॉ करें, किसी भी ज्योमेट्री को ड्रॉ करने के लिए आपको इन सभी टूल्स की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है। जिसके अंदर देखिए हम यहाँ पर जो बेसिक्स टूल्स यूज करने वाले हैं वो है हमारे पास कंपास आने वाला है, उसके बाद बात करें आपके पास यहाँ पर स्केल आएगा, ओके, उसके बाद बात करें तो आपके पास यहाँ पर सेट स्क्वायर आने वाला है। डी का यूज अब हम कम करेंगे। देखिए डी का जो यूज है आपके पास, इस वाले टूल्स के बारे में बात करूं तो ये सिर्फ आपके एंगल को मेजरमेंट करने के लिए या फिर एंगल को ड्रॉ करने के लिए बनाना पड़ता है, ओके। लेकिन अब से हम इस चीज का यूज नहीं करेंगे। इसके पीछे का कारण क्या है जरा समझते हैं यहाँ पर कि ये जो डी होता है ये आपके पास डायरेक्ट एंगल को बनाता है। यस, जैसे मैं बात करूं आपके पास यहां पर आपको 30 डिग्री बनाना है तो आप यहां से 30 डिग्री या फिर 40 डिग्री जो भी आप बनाना चाहें वो आप बना सकते हैं।
बट अब हम समझेंगे कि आप कंपास की हेल्प से, यस ये चीज आप क्लास सेवन्थ के अंदर भी आप पढ़ते आ चुके हैं यहाँ पर कि कंपास की हेल्प से आप किस तरह से यहाँ पर एंगल्स बना सकते हैं। तो वही चीज हम यहाँ पे भी करने वाले हैं। कंपास की हेल्प से पहले एंगल बनाना सीखेंगे, उस एंगल के थ्रू हम बाकी के जितने भी आपके पास टू डी स्ट्रक्चर्स हैं, यस, उन सभी को ड्रॉ करेंगे। तो बेसिकली आपके पास बात करूं Practical Geometry का जो यहाँ पे यूज आने वाले टूल्स है वो सारे ये हैं। अब इसके अंदर देखिए आपके पास मेन इंपॉर्टेंट चीज है कि Practical Geometry काम कहाँ आती है। यस, तो Practical Geometry का एक तो हमने यहाँ पे देखा कि आपके पास जितने भी टू डी स्ट्रक्चर्स है वो सारे बनाने आती है। इसके साथ साथ देखिए यहाँ पर बात करें तो आपके पास देखिए बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के अंदर बात करें यहाँ पर, या फिर कोई डिजाइनिंग टूल्स आपको बनाना है, या फिर मैं बात करूँ आपके पास रोड मैप हो गया यहाँ पर, कोई मशीनरी पार्ट हो गया आपके पास, यस, तो ये सारी चीजें बनाने के लिए आपको Practical Geometry की जरूरत पड़ती है। जस्ट लाइक मैं बात करूं आपको एक बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करना है, तो बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन क्या होता है, सबसे पहले आप यहां पर एक बॉक्स बनाते हैं जो आपको समझाता है कि आपका ये फर्स्ट फ्लोर है। उसके बाद बात करें यहाँ पर तो आपके पास सेकंड फ्लोर, उसके बाद थर्ड फ्लोर, उसके बाद आप कुछ ऊपर से इस तरह से बना देते हैं। तो ये एक तरीके से बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन ही तो हुआ। इसके अंदर हमने क्या किया, छोटे छोटे जितने भी पार्ट्स थे उनको सभी को ऐड किया और ऐड करने के बाद आपका स्ट्रक्चर बना। तो Practical Geometry एक तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए ये आप क्लास से अभी 8th के अंदर पढ़ रहे हैं यहाँ पर Practical Geometry के रूप में। उसके बाद क्लास यहाँ पर बात करें नाइन्थ के अंदर भी आप पढ़ेंगे यहाँ पर कंस्ट्रक्शन के फॉर्म में। क्लास 10th के अंदर जाएंगे तो वहां पे भी कंस्ट्रक्शन के फॉर्म में आप इसे पढ़ने वाले हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि यहां से आपके पास बेसिक चीजें स्टार्ट हो गई है। क्लियर? अब बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ और देखते हैं यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा कि एंगल कैसे बनाते हैं कंपास की हेल्प से। यस, यदि आपने सेवंथ क्लास के अंदर देखा है तो अच्छी बात है, यदि नहीं देखा है तो आप यहां से स्टडी करते चले कि हम सबसे पहले ये देखेंगे कि एंगल कैसे बनाया जा सकता है। अब देखिए एंगल बनाना बहुत ज्यादा आसान है। आप बोलेंगे सर आप हमें एक लाइन सेगमेंट दीजिए, या फिर मैं बात करूं एक रे दीजिए और एक और रे दीजिए, उसके बीच का एंगल मेजरमेंट करना है, हम डी रखेंगे, वहां से एंगल मेजर करके बना देंगे। जस्ट लाइक मैं आपको एग्जांपल दूं तो आपको यहां पे बोलना है कि मेरे को 30 डिग्री का एंगल बनाना है। यस, मुझे क्या करना है यहाँ पर 30 डिग्री का एंगल बनाना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि आगे आने वाले क्लासेस के अंदर एंगल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल करने वाला है। तो मैं बोलता हूँ कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर्स बनाना है जहां पे आपको 30 डिग्री बनाना है। यस, 30 डिग्री बनाना है। ये पॉइंट ए मान लीजिए, यहाँ पे पॉइंट बी मान लेते हैं, यहाँ पे पॉइंट आप सी मान लीजिए। क्लियर? इस तरह से मान लीजिए आप यहाँ पर कुछ इस तरह से। अब मैं बोलता हूं आपको यहाँ पर कि आपको कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर्स बनाता है आना है, तो आप क्या बोलेंगे, बिल्कुल बना सकते हैं सर। कैसे बना सकते हैं? हमारे पास डी है, हमारे पास कंपास है, हमारे पास रूल स्केल्स है, तो इन सब की हेल्प से बना सकते हैं। लेकिन मैं बोलता हूं यहां पर कंपास की हेल्प से बनाना है। तो फर्स्ट टाइम फॉल आप सोचेंगे कैसे बनाना है, तो उसके लिए मैं आपको जो स्टेप्स बता रहा हूं आप उस स्टेप को फॉलो करेंगे तो आपके पास दुनिया में कोई भी एंगल आपसे पूछा जाए आप वहां पे बना पाएंगे। क्लियर? अब वो कैसे बनाना है, किस तरह से बनाना है, तो उसको जरा समझते हैं। क्लियर? तो मुझे इस तरह का एंगल बनाना है तो मैं एक काम करता हूं, इसको हटा देता हूं क्योंकि अभी इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है मुझे यहाँ पे कुल मिला के।
तो आप देखिए कैसे बना सकते हैं उसके बारे में समझते हैं। देखिए आपके पास कोई भी लाइन सेगमेंट दे रखा है, जस्ट लाइक मैं बात करूं आपके पास इस तरह से कोई लाइन सेगमेंट दे रखा है, यहाँ पर ये थ्री सेंटीमीटर्स है और यहाँ पे मान लेते हैं ये फोर सेंटीमीटर्स है, इसके बीच का एंगल आपके पास मान लेते हैं थर्टी डिग्री है। इस टाइप का कुछ बनाना है आपको। तो आपके लिए सबसे पहले एंगल बनाने के लिए आपका अपना बेस होना चाहिए। यस, आपके पास एक बेस होना चाहिए, उसी बेस के ऊपर तो आपने थर्टी डिग्री का लाइन सेगमेंट बना के आपने एंगल्स बनाया, तो बस वो बेस वैल्यू क्या है वो देखनी है। तो बेस आप यहाँ पर क्या है आपके पास थ्री है या फिर आप यहाँ पे फोर ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, थ्री को अपनी बेस लाइन सेगमेंट ली है। तो देखिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले देखिए जब भी आप यहाँ पर कंपास के हेल्प से बनाना चाहें तो उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर। तो सबसे पहले मैंने एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया है जो कि मेरा बेस लाइन सेगमेंट है। ओके, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, इसको जरा नाम दे देता हूँ यहाँ पर। तो ये ए पॉइंट हो गया, ये बी हो गया, देन आपके सी हो गया। तो ये जो लाइन सेगमेंट आपके पास है ए एंड ये लाइन सेगमेंट आपके पास है बी, ये मैंने बना दिया। अब देखिए यहां पर बात करें तो हमें यहां पर एंगल बनाना है। तो आप काफी लोग सोचेंगे कि यहाँ पे सर डी रखा जाए। सिंपल सा आपके पास डी जो होता है, जस्ट लाइक मैं आपको बताऊं यहाँ पर इस टाइप का ये जो चीज होती है इसको यहाँ पर रखें, यहाँ पर इस पॉइंट के ऊपर जस्ट लाइक थर्टी डिग्री है तो यहाँ पर इस तरह से मेजर करेंगे और फिर उसके बाद इसको ज्वाइन कर देंगे तो ये थर्टी डिग्री बन गया। लेकिन ये काम अब हमें नहीं करना है क्योंकि अब हम बड़ी क्लास के अंदर आ चुके हैं, क्लास सेवन के अंदर नहीं रखे, क्लास एट के अंदर आ चुके हैं। काफी क्लास का काफी जो स्टेट है वहां पर क्लास एट को एक बोर्ड के फॉर्म में देखा जाता है, वहां पे बोर्ड लिया जाता है एट क्लास का, तो उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। क्लियर? तो इसलिए मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ कि कैसे कंपास के हेल्प से बनाना है। अब देखिए आपको क्या करना है, फर्स्ट एंड फॉल तो हमने यहाँ पे क्या किया, ए और बी की जो लाइन सेगमेंट है वो बना ली, और ये कितनी बनाई है आपके पास यहाँ पर थ्री सेंटीमीटर की बनाई है हमने। ओके, तो ये थ्री सेंटीमीटर की लाइन सेगमेंट हो गई है। क्लियर? अब आपको क्या करना है, हमें एंगल कहाँ पे बनाना है, हमें एंगल बी पे बनाना है। एंगल कहाँ बनाना है हमें, यहाँ पर बी पे बनाना है, जस्ट लाइक थर्टी डिग्री है। ओके, एक काम करते हैं, इसको थोड़ा और चेंज कर देते हैं, यहाँ पर सिक्सटी डिग्री कर लेते हैं, अभी थोड़ा आसान करते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर हार्ड करेंगे। अभी आप सोचेंगे सर सिक्सटी डिग्री आसान है, थर्टी डिग्री आसान था ना, नहीं, सिक्सटी डिग्री ज्यादा आसान होगा कंपास के हेल्प के अंदर। क्लियर? अब कैसे होने वाला है जरा उसको समझते हैं। तो देखिए आपके पास पॉइंट बी के ऊपर हमें एक एंगल ड्रॉ करना है। अब उसको एंगल को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं तो उसको जरा समझाता हूं मैं यहाँ पर। तो देखिए आपके पास ये कंपास होता है, इस कंपास के अंदर आपके पास दो नोब्स होती है। पहली नोब्स आपके पास स्टील की होती है, दूसरी नोब्स आपके पास पेंसिल पेंसिल की नोब होती है। ओके, पेंसिल की नोब तो आपके पास सर्कल ड्रॉ करने का वर्क करती है, लेकिन ये जो स्टील की नोब होती है किसी एक पॉइंट पे रखती है। बस हमें इसी चीज का यूज करना है यहाँ पर। तो अभी तो मेरे पास कंपास नहीं है, लेकिन मैं काम कर सकता हूं यहाँ पर कंपास की तरह वर्क कर सकता हूं। अब देखिए कैसे वर्क कर सकता हूं जरा यहाँ पर समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया, कंपास को ओपन किया। अब कंपास को कितना ओपन करना है, तो देखिए आपके पास ये लाइन सेगमेंट है, इस लाइन सेगमेंट से ज्यादा नहीं ओपन करना है, इस लाइन सेगमेंट से कम कितना भी आप यहाँ पर आप ओपन कर सकते हैं। जस्ट लाइक मैंने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर वन सेंटीमीटर तक का ओपन कर दिया। अब ये रैंडमली मैंने किया है, कोई जरूरी नहीं है, आप चाहें तो टू सेंटीमीटर का भी कर सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पर थोड़ा ज्यादा ना करें यहाँ पर, नहीं तो प्रॉब्लम्स हो जाएगी डायग्राम्स बनाते वक्त। लेकिन आप कम ही रखें, जैसे इस लाइन सेगमेंट के बीच में ही कहीं ना कहीं रख दे, ओके, या फिर आप रैंडमली ओपन कर सकते हैं। तो मैंने ओपन किया, अब मैंने स्टील वाली जो नोब है वो मैंने बी पे रखी और यहां पर क्या किया, पेंसिल से लेते हुए मैंने इस तरह से एक आर्क बना दिया।
क्या बना दिया मैंने यहाँ पर, एक आर्क बना दिया। अब देखिए जब भी आप कंपास का यूज करें एंगल बनाने के लिए या फिर एंगल बाइसेक्ट करने के लिए किसी भी चीज के लिए, तो सबसे इंपॉर्टेंट जो कंसेप्ट होता है कि जब आपने एक बार कंपास को ओपन कर दिया किसी भी सेंटीमीटर से, जस्ट लाइक मैंने यहां पर वन सेंटीमीटर से ही ओपन किया होगा, आपने किसी टू सेंटीमीटर से या वन पॉइंट फाइव जो भी आपको इच्छा है वहां से किया होगा, ओके, तो वो जो कंपास आपका ओपन रहा है ना, उस कंपास को आपको कोई भी मूवमेंट नहीं देना है। मतलब आप उसको यहाँ पे ज्यादा स्ट्रेच ना करें, ज्यादा यहाँ पे कम ना करें, मतलब जैसा है वैसा का वैसा रहने दे। यदि वर्किंग हो रहा है तो वर्किंग ले, नहीं हो रहा है तो उसको एज इट इज रख दे, क्योंकि बाद में कहीं ना कहीं जाके आपके पास उसका वर्क होने वाला है। क्लियर? तो अब देखिए क्या होने वाला है कि हमारे पास जो कंपास होता है उसको हमने लिया, उसको हमने क्या किया, एक आर्क बना दिया। क्लियर? हमने इस तरह से क्या बना दिया, एक आर्क बना दिया। अब उस आर्क को लेकर आपने कंपास को रख दिया, तो अभी आपको पास क्या दिख रहा है, एक आर्क दिख रहा है। अब देखिए मैंने सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या बोली थी, कंपास को नहीं हिलाना जब तक हमारा वर्क कंप्लीट ना हो जाए। मैंने बोल दिया ये डायग्राम बनाना, ये डायग्राम जब तक कंप्लीट नहीं होता तब तक आप कंपास को मूवमेंट ही मत दीजिए। ओके, तो मैंने क्या किया, यहां पर एक आर्क बना दिया कुछ इस तरह से। अब मैंने फिर से कंपास लिया, उसी वही है आपके पास, उसको कोई मूवमेंट नहीं दिया मैंने यहाँ पर। मैंने यहाँ पे रखा और यहाँ पे रखते हुए एक कट यहाँ लगा दिया। क्लियर? मैंने क्या किया यहाँ पर, ये जो कंपास हमने यहाँ से एक आर्क बनाया था उसी को लिया यहाँ पर, और ये जो पॉइंट दिख रहा है आपको यहाँ पर, जस्ट देखिए आपके पास बात करूं, ये जो पॉइंट आपके पास बात करूं, इस पॉइंट का नाम दे देता हूं बी वन हमारे पास पॉइंट है। इस बी वन पॉइंट पे रखते हुए मैंने क्या किया, एक आर्क कट किया कुछ इस तरह से। क्लियर? ओके, अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, तो मैंने एक और आर्क कट इस तरफ किया। क्लियर? ओके, अभी काम करते थे यहाँ पर, मैंने इसको क्या करूँ, थोड़ा और आगे बढ़ा देता हूँ कुछ इस तरह से। ओके, तो मैंने क्या किया यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया यहाँ पर आ, इस तरह से। क्लियर? ओके, अब देखिए यहाँ पर बात करते हैं, ये मैंने फर्स्ट कट लिया यहाँ पर, उसके बाद ये मैंने सेकंड कट लिया, उसके बाद मैं बात करूँ आपके पास यहाँ पे मैंने थर्ड कट बनाया यहाँ पर, इस तरह से मैंने आगे एक और कट बना दिया यहाँ पर, उस तरह से मैंने आगे लिया एक और कट बना दिया यहाँ पर, तो इस तरह से मैं कट बनाता गया। अच्छा एक काम करूँ यहाँ पर थोड़ा सा और सिंप्लीफाइड डायग्राम आपको बहुत अच्छा दिखाने के लिए एक काम करते हैं यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पे क्या काम कर रहा हूँ जरा देखिएगा यहाँ पर। तो मैंने क्या किया यहाँ पर इस बॉय बी पॉइंट पे रखते हुए मैंने इस तरह से सर्कल बना दिया। ओके, आप यहाँ पे पूरा कंपास को रोटेट करेंगे तो आपको एक सर्कल नजर आएगा यहाँ पर। और इसके अंदर मैं बात करूँ आपके पास कट के लिए, तो देखिए आपके पास यहाँ पर बात करें तो ये फर्स्ट कट हो गया है, उसके बाद आपके पास सेकंड कट हो गया है, उसके बाद बात करूँ आपके पास थर्ड कट हो गया है, यहाँ पे रखते हुए फोर्थ हो गया है, उसके बाद इस तरह से कट हो गया। ये सारे कट आपको यहाँ पे दिखेंगे। कट का नाम रखते हैं यहाँ पर। तो देखिए आपके पास अभी समझाने के लिए मैंने आपको यहाँ पर सारे कट बनाए हैं, बाकी इतने सारे कट की यूज जरूरत नहीं होती है, जितनी जरूरत है आप उतना ही बनाएं। तो यहाँ पर बी वन हो गया, यहाँ बी टू हो गया है, यहाँ पे बात करें तो बी थ्री हो गया है, यहाँ बात करें बी फोर हो गया है, ये बात करें बी फाइव हो गया है, और ये बात करें तो बी सिक्स हो गया। क्लियर? इस तरह से मैंने कट बना दिया। अब देखिए ये जो कट है, ये कट अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोलते हैं। क्या बोल रहे हैं जरा डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर फिर से। तो देखिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, अपने एक लाइन सेगमेंट लूंगा जो कि मैं यहाँ पे ब्लू कलर से ले रहा हूँ। ओके, अभी मैं क्या कर रहा हूँ, ब्लू कलर से लाइन सेगमेंट ले रहा हूँ। मैंने क्या किया, बी को बी वन बी टू से मिला दिया। फर्स्ट एंड फॉल मैंने क्या किया, इस बी को बी टू से मिला के एक लाइन सेगमेंट बना दी कुछ इस तरह से। अभी मैंने यहाँ पे रैंडमली बनाई है, अभी उसके ऊपर नहीं गौर कर रहे, अभी केवल मैंने यहाँ पर रैंडमली एक लाइन बनाई है। ओके, फिर उसके बाद बात करें यहाँ पर एक लाइन सेगमेंट और बना लिया।
उसके बाद बात करूं यहां पर मैंने एक लाइन सेगमेंट और बना लिया। उसके बाद बात करें यहां पर एक और लाइन सेगमेंट बना लिया। उसके बाद बात करें आपके पास एक और लाइन सेगमेंट बना लिया। क्लियर? तो मैंने कुछ इस तरह से सारे लाइन सेगमेंट बना लिए। अब ये लाइन सेगमेंट आपस में क्या कहते हैं जरा उसको डिस्कस करते हैं। तो देखिए फर्स्ट टाइम फॉल में बात करूं, जब आपने यहां पर पहला जो लाइन सेगमेंट बनाया है, यस, जैसे मैं बात करूं यहां पर L1 कर देता हूं, इसको L2 कर देता हूं, इसको L3 कर देता हूं, ये L4 कर देता हूं और ये आपके पास L5 कर देता हूं। क्लियर? तो आपके पास ये जो आपके पास BA है और ये जो L1 line segment है, इसके बीच में ये जो बनने वाला जो एंगल्स आपको देखने को मिलेगा, ये वाला एंगल्स की जरा देखें यहाँ पर, तो ये एंगल कितने डिग्री का होगा? ये एंगल आपके पास 60 डिग्री का होने वाला है। यस, ये एंगल आपके पास क्या आने वाला है यहाँ पर, ये 60 डिग्री का एंगल्स आपको देगा। तो हम जो 60 डिग्री का एंगल्स बनाने वाले थे वो आपके पास कंपास से कैसे आया? सबसे पहले हमने इस पॉइंट पे रखा, कंपास को इससे कट किया, फिर इसके बाद कट किया, फर्स्ट कट किया। तो फर्स्ट कट जो आपको यहाँ पे देता है, जस्ट लाइक मैं बात करूं आपके पास ये जो फर्स्ट कट आपको दिया है, ये फर्स्ट कट आपके पास कितने डिग्री का है? 60 डिग्री का है। क्लियर? अच्छा, नेक्स्ट चले आपके पास, तो ये जो सेकंड कट आपको यहां पर दे रहा है ये आपके पास कितने डिग्री का होगा? तो यहां से यहां तक का जो एंगल मेजर करूंगा, मतलब देखिए यहां से, देखिए यहां से स्टार्ट किया और यहां तक का जो एंगल मेजर किया है मैंने यहां पर, ये कितने डिग्री का है? 120 डिग्री का है। यस, ये कितने डिग्री का आ गया आपके पास? 120 डिग्री का आ गया। क्लियर हो गया यहाँ पर? ओके, और आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहां से स्टार्ट करता हूं और यहां पे आके फिनिश हो जाता हूं। तो ये तो आपके पास आपने बहुत अच्छे ढंग से पढ़ा होगा, एक लाइन पेयर है आपके पास, यस, और इसके ऊपर बनने वाला जो एंगल्स होते हैं आपके पास कितने डिग्री के होते हैं? 180 डिग्री के होते हैं। तो देखिए आपके पास यहां से स्टार्ट करता हूं, इस पॉइंट पे आता हूं, फिर आगे चला जाता हूं, तो ये तो आपके पास 180 डिग्री के बन गए। तो बेसिकली बात करें यहां पर, तो इस तरह से आप यहां पर छोटे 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 एंगल्स देख रहे हैं और पर एंगल के बीच का जो गैप है वो आपके पास क्या है? 60 डिग्री। फिर उसके बाद आपके पास क्या है? 120 डिग्री। उसके बाद बात करें आपके पास 180 डिग्री, और आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे तो आपके पास एंगल्स बनते रहेंगे। फिर आपको जितनी रिक्वायरमेंट एंगल्स की है उतने आप यहाँ बना सकते हैं। तो देखा आपने यहाँ पर किस तरह से एंगल बना सकते हैं, बहुत ज्यादा सिंपल तरीका है यहाँ पर एंगल बनाने का। मैं एक बार फिर से आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कुछ इस तरह से। तो हमने क्या किया यहाँ पर, जरा देखें यहाँ पर, तो सबसे पहले आपके पास यहाँ पे जो बी ए लाइन सेगमेंट है, यस मैं बात करूं यहाँ पर, ये पॉइंट मैं मान लेता हूँ बी पॉइंट है, तो बी ए लाइन सेगमेंट है पहले वो ड्रॉ कर ली। अब ये कितनी भी सेंटीमीटर की हो सकती है, हमने वो बना ली। उसके बाद बात करें यहाँ पर, तो मैंने क्या किया यहाँ पर कंपास को ओपन किया। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या थी, कंपास को ओपन करना है और उससे कोई भी मोमेंट्री नहीं देनी है। क्लियर? तो हमने क्या किया, कंपास ओपन किया और यहाँ पे कट रखते हुए यहाँ बनाया बी वन। यस, यहाँ पे कट रखते हुए क्या बनाया, बी वन। नेक्स्ट आगे बढ़े यहाँ पर, तो यहाँ पे एक कट लिया, फिर उसके बाद देखिए बी वन के ऊपर रखते हुए आपको यहाँ पे कट बनाना है। यस, ऐसा नहीं है यहाँ पर बी के ऊपर रखते हुए यहाँ पे कट बना दे, नहीं ऐसा मत करना। यहाँ पर बी के बी वन के ऊपर रखते हुए हमको दूसरा कट बनाना है B two. Yes, B one पे रखते हुए बी टू बनाना है यहाँ पर। ओके, फिर बी टू पे रखते हुए आपको यहाँ पे कट बनाना है, जो कि आपके पास क्या होगा यहाँ पर बी थ्री होगा, देन आपके पास बी फोर मिलेगा यहाँ पर, और आगे भी बढ़ते जाएंगे। क्लियर? और इसके अंदर बात करें तो हमें यहाँ पर जो फर्स्ट एंगल देखने को मिलता है, जस्ट लाइक आपके पास इस वाले एंगल की बात करूं यहाँ पर, यस, इस वाले एंगल की बात करूं तो ये एंगल आपके पास क्या होगा, 60 डिग्री होगा। क्लियर। अब हमें 60 डिग्री का तो एंगल मिल गया। अब नेक्स्ट आपके पास क्या है, यहां से 4 सेंटीमीटर करना है। तो आप देखिए आपके पास कंपास का जो काम है वो यहाँ पे फिनिश हो चुका है। यस, आपने क्या किया, यहाँ पर इसको एंगल बनाया और इस तरह से बना के छोड़ दिया। अब देखिए नेक्स्ट आपके पास क्या है, 4 सेंटीमीटर आपको यहाँ पे बनाना है। अब ये 4 सेंटीमीटर बनाया कैसे जाए, क्लियर। तो देखिए आपके पास जो एंगल बनाने का काम है वो फिनिश हो चुका है, इसके बाद आपको एंगल नहीं बनाना है तो उसको हमने यहाँ पे छोड़ दिया। लेकिन अब हम बात करेंगे यहाँ पर 4 सेंटीमीटर बनाने की। तो कंपास के यहाँ पे स्केल ली, स्केल के हेल्प से हमने 4 सेंटीमीटर का एक यहाँ पर आर्क को ओपन किया, यहाँ पे रखते हुए मैंने क्या किया, यहाँ से 4 सेंटीमीटर यहाँ पे कट लगा दिया। जस्ट लाइक मेरे पास ये 4 सेंटीमीटर का जो कट है यहाँ कहीं आ जाता है कुछ इस तरह से। क्लियर। तो मैं इस पॉइंट का नाम क्या दे दूंगा, यहाँ पर सी दे दूंगा। तो यहाँ से मेरा ये जो स्ट्रक्चर्स है 4 सेंटीमीटर वाला वो बन जाएगा। अब आप सोचोगे सर ये बाकी की जो लाइन्स है ये आपको नहीं बनानी है। देखिए कुछ इस तरह से मैं आपको रिमूव करके दिखा देता हूँ। आपका जो डायग्राम दिखेगा वो केवल इतना सा दिखना चाहिए, केवल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं, ये तो मैंने आपको समझाने के पर्पज से बताया था। यहाँ पर आपका जो डायग्राम है वो कुछ इस तरह से दिखेगा। क्लियर। मैं एक बार मैं रिमूव कर देता हूँ यहाँ पर, देखिए तो ये आपका डायग्राम कुछ इस तरह से दिखना चाहिए एग्जाम के अंदर। ओके, जरा देखें यहाँ पर, तो ये डायग्राम कुछ इस तरह से दिखेगा। क्लियर। पहले आपने एक आर्क बनाया, उसके बाद फर्स्ट आर्क बनाया, फर्स्ट आर्क बनाते हुए आपने इस तरह से लाइन सेगमेंट बना दी, ये आपका डायग्राम कुछ इस तरह से दिखेगा। ये डायग्राम और ये डायग्राम देख लीजिए। तो एक तो आपके पास होता है डी, जिसकी वजह से आप यहाँ पर बनाते हैं, जैसे आपके पास बात करूं यहाँ पर ये, तो इसकी वजह से आप यहाँ पर बनाते हैं यस। लेकिन हमने क्या किया यहाँ पर कंपास के हेल्प से बनाया। अब देखिए आपके मन में दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि सर ये तो आपने हमें बताया है कि यहाँ से आप 60 डिग्री का एंगल्स बना सकते हैं, लेकिन यदि मुझे 30 डिग्री का एंगल्स बनाना पड़ा, जस्ट लाइक मैंने फर्स्ट क्वेश्चन बताया था आपको यहाँ पर 30 डिग्रीज का, तो कैसे करेंगे हम यहाँ पर, तो वो बहुत आसान है। यस, कैसे करना है वो मैं यहाँ पर ही समझा रहा हूँ इसके अंदर। तो ये तो हमने बना लिया, तो अब मैं एक काम करता हूँ, इसके बाकी वाले पार्ट्स को वापस यहाँ पर बना देता हूँ। तो ये मेरे बाकी वाले पार्ट्स वापस आ गए मेरे पास। ओके, तो अब हमने यहाँ पे क्या देखा कि हमारे पास जो फर्स्ट एंगल था, यस हमारे पास जो फर्स्ट एंगल ये जो बन के आया था, ये कितने डिग्री का आया था, 60 डिग्री का आया था। अच्छा एक काम कीजिए, मैथमेटिक्स के अंदर थोड़ा लगाते हैं यहाँ पर, यदि मैं 60 को डिवाइड बाय 2 कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा यहाँ पर, 30 डिग्री मिलेगा। क्या मिलेगा यहाँ पर, 30 डिग्री मिला है। इसका मतलब ये जो 60 डिग्री का कौन है, इसको किसी भी तरीके से दो इक्वल इक्वल पार्ट के अंदर डिवाइड कर दिया जाए तो मुझे 30 डिग्री का एंगल मिल जाएगा ना, बिल्कुल मिलेगा। तो वो कैसे मिलेगा जरा यहाँ समझते हैं। तो देखिए वही चीज है हमारे पास, हमने क्या किया यहाँ पर कंपास को ओपन किया था, तो यहाँ पर हमने जो पॉइंट बना था ये पॉइंट बी आ चुका था। यहाँ पर हमने यहाँ पर एक कट लगाया था जिसका हमने नाम दिया था बी वन पॉइंट, यहाँ पे कट लगाया था तो आपके पास बी टू पॉइंट हो गया था। बी वन, बी और बी टू के बीच का जो एंगल था ये हमने मेजर करके दिखाया था कि ये हमारे पास कितना है, 60 डिग्री का है।
अब कंपास को आपने यहाँ पर कोई मूवमेंट ही नहीं दी थी। यस, इस वाले केस के अंदर बात करूं, वापस यहीं पे आते हैं। यहाँ पर हमने कंपास को कोई भी मूवमेंट ही नहीं दी थी, कंपास एज इट इज वैसा ही है, हमने जैसे यहाँ पर ये आर के लिए बनाया था और इसके लिए ये आर कट के थे। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे जो कंपास है इसको कोई भी मूवमेंट नहीं देते हुए हम क्या करेंगे, बी वन के ऊपर ये रखेंगे। जस्ट लाइक देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पे रखा है मैंने, यहाँ पर इस तरह से रखा है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे बी वन पे रखते हैं कैसे कट बना, देखो छोटा सा कहाँ रखा है मैंने, बी वन के ऊपर। देखिए यहाँ पर देखिए जरा लैंग्वेज को सुनिएगा, यहाँ पर बी वन के ऊपर रखते हुए मैंने क्या किया, कट लगाया। नेक्स्ट मैं बात करूं यहाँ पर तो मैंने क्या किया, यहाँ पर बी टू पे रखते हुए कुछ इस तरह से कट लगाया। यस, बी वन और B two, B one point and B two point पे रखते हुए मैंने यहाँ पे ऊपर कट लगा दिया है यहाँ पर। ओके, इस कट का नाम मैं यहाँ पे क्या दे रहा हूँ, सी कट दे रहा हूँ। यदि मेरा ये एंगल आपके पास 60 डिग्री नहीं होके 30 डिग्री होता, यस मैं बात करूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर बात करें तो ये एंगल आपके पास यहाँ पर 60 डिग्री नहीं होके, यस ये एंगल 60 डिग्री नहीं होके, जरा बात करें यहाँ पर तो यदि ये 30 डिग्री होता देन आपके पास ये पॉइंट 30 डिग्री पे होता। ओके, तो मैंने यहाँ पे ये कट लगाया। अब ये कट क्या करता है जरा यहाँ पे बात करें तो मैं इस कट को यहाँ पे ज्वाइन कर देता हूँ। यस, ब्लू कलर की लाइन से यहाँ पर एक काम करते हैं, ब्लू कलर हटा देते हैं इस बार, और यहाँ पर ब्लैक कलर की लाइन से मैं ज्वाइन करता हूँ इस बार। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर बी पॉइंट को इस लाइन से ज्वाइन कर दिया। ठीक है, तो जैसे ही मैंने यहाँ लाइन ज्वाइन की तो अब जरा देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये जो एंगल आप देख पाएंगे, ये वाला जो एंगल आपने बनाया है, ये एंगल आपको किस एंगल से रिप्रेजेंट करेगा, 30 डिग्री के एंगल को रिप्रेजेंट करेगा। यदि आपको विश्वास नहीं आ रहा है तो आप ये जो डी है, यस ये आपका प्रोटेक्टर है, यहाँ पर इसको लेके इसके ऊपर रखें, रख के आप मेजर कर सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ आ रहा होगा किस तरह से बनाना है। ओके, तो ये इस तरह से आप यहाँ पर एंगल बना सकते हैं। तो देखा फर्स्ट एंगल आपके पास कितना था, 30 आ गया यहाँ पर, उसके बाद आपने 60 बनाया यहाँ पर। अब आपके दिमाग में चला होगा सर 90 डिग्री कैसे बना सकते हैं, 90 डिग्री कैसे बना सकते हैं। तो 90 डिग्री बनाना और भी आसान है। कैसे आसान है जरा यहाँ पर देखें तो ये जो बी टू पॉइंट था आपका, ये क्या दे रहा था आपको, यहाँ पर बात करें तो यहाँ तक का कोण आपके पास, यहाँ पर जो एंगल्स है वो आपके पास कितना दे रहा था, 60 डिग्री दे रहा था। उसके बाद बात करें यहाँ पर आपको क्या मिल रहा था, बी थ्री मिल रहा था। यस, यहाँ पर आपको क्या मिल रहा था, बी थ्री मिल रहा था। तो ये जो बी थ्री तक का जो एंगल है वो आपके पास क्या दे रहा था, 120 दे रहा था। यस, ये जो बी थ्री तक का एंगल जो है वो आपके पास क्या दे रहा था, 120 डिग्री दे रहा था। इसका मतलब आपके पास यहां तक तो आपके पास एंगल कितना आ रहा है, 60 आ रहा है। यहां तक आपके पास एंगल क्या आ रहा है, 120 आ रहा है। जरा देखिए यहां पर मैं बात करूं तो ये जो लाइन सेगमेंट इस तरह से बने हुए हैं, इस पॉइंट के ऊपर बात करें तो ये आपके पास क्या है, 60 डिग्री है। इस पॉइंट पे बात करें तो ये आपके पास क्या है, 120 डिग्री है। क्लियर। इसी के बीच में कहीं ना कहीं मुझे क्या मिलेगा, 90 डिग्री मिलेगा। कहीं ना कहीं नहीं, इसके मिडल में आपको 90 डिग्री मिलने वाला है। यस, कैसे मिलने वाला है जरा यहां बात करें तो 60 और आपके पास 120, इसके बीच का गैप कितना आपका 60 है। 60 का हाफ करें आप यहां पर तो 60 का हाफ होता है आपका 30। 60 plus thirty is equal to क्या होता है आपका, यहाँ पर बात करें 90 डिग्री होता है। मतलब देखिए आपके पास ये जो 60 है, इस 60 के साथ मैं 30 को ऐड कर दूं तो आपको क्या मिलने वाला है, 90 डिग्री मिलने वाला है। मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, बेसिकली बात करें इसके मिडल के अंदर आपको यहां पर एंगल बनाना पड़ेगा।
ओके, इसको बोलते हैं एंगल बाइसेक्टर। ये जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर एंगल को बीच बीच में से जो बना रहे हैं इसको एंगल बाइसेक्टर भी बोलते हैं या फिर एंगल मेकिंग भी बोलते हैं। यहाँ पर एंगल बना भी सकते हैं आप यहाँ पर, लेकिन यदि हमारे पास कोई एंगल दे रखा है और उसको हमको दो इक्वल पार्ट में तोड़ रहे हैं तो वो होता है एंगल बाइसेक्टर। क्लियर? तो अब हमें यहाँ पर 90 कहाँ मिलने वाला है, 120 और 60 के बीच में कहीं मिलने वाला है। तो देखिए 120 कहाँ है, ये रहा 60 और ये रहा आपके पास 120, इसके बीच में मुझे क्या मिलेगा, यहाँ पर 90 मिलने वाला है। तो मैं क्या करूंगा, कंपास को ओपन करूंगा, वही चीज, कंपास उतना ही है, कोई चेंजेस नहीं किया मैंने, कंपास को रखा हुआ था साइड में, मैंने वापस उठाया यहाँ पर, यहाँ पे रखते हुए एक कट यहाँ बना दिया, यहाँ पे रखते हुए एक कट यहाँ बना दिया, ये मेरे कट मिल गए दोनों। अब देखिए मैं इस लाइन सेगमेंट को ज्वाइन कर देता हूँ। तो इस बार क्या करता हूँ, लाइन सेगमेंट को मैं एक काम करता हूँ, कौन सा कलर ले लें, और भी कलर देखते हैं यहाँ पर। ओके, तो ये वाला कलर लेते हैं। ओके, तो मैं इस कलर से यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, ज्वाइन कर रहा हूँ। तो देखिए मैंने क्या किया, इस तरह से इसे ज्वाइन कर दिया। तो अब आपको यहां पर देखिएगा, आप यहां पर जब इसे मेजर करेंगे यहां से यहां तक एंगल को, तो ये आपको क्या मिलने वाला है, 90 डिग्री मिलने वाला है। क्लियर? जरा देखिए यहाँ पर, तो मैं बताऊं आपको यहाँ पर, तो ये वाला जो एंगल आपको मिलेगा ये कितने डिग्री का मिलेगा, 90 डिग्री का मिलेगा। क्लियर? तो इस तरह से आप एंगल बना सकते हैं। तो जो मेन एंगल जो बन रहे हैं आपके पास, यस मैं बात करूं यहाँ पर मेन एंगल के बारे में, यस मैं बात करूं यहाँ पर मेन एंगल के बारे में, तो वो कितने बनेंगे, 60। उसके बाद बात करें आपके पास 120, उसके बाद बात करें आपके पास 180 डिग्री, 240, ये आपके पास बन रहा है। उसके बाद आपके पास बात करें तो अगर हो गया 360। क्लियर? और आपके पास दो एंगल के बीच का जो गैप है, यस मैं बात करूं किसके बारे में, गैप के बारे में बात करूं यहां पर, तो गैप कितना आ रहा है यहां पर बात करें, यस यस गैप के बारे में बात करें तो गैप कितना आ रहा है आपके पास यहां पर 60 डिग्री का आ रहा है। और वही 60 डिग्री का कौन क्या देगा आपके पास, मिडल वाले जो एंगल्स है वो आपको देने वाला है। क्लियर हो गया यहाँ पर? तो इस तरह से आप अपने एंगल्स को कंपास की हेल्प से बना सकते हैं। तो अब से आपको क्या करना है, ये जो आपके पास प्रोटेक्टर है या फिर डी बोलते हैं इसको, ये इसका यूज नहीं करना है। हमें किन किन चीजों का यूज करना है बेसिकली बात करें तो एक कंपास का यूज करना है, एक स्केल का यूज करना है। ओके, आप चाहें तो इसका भी यूज कर सकते हैं, डिवाइडर का भी यूज कर सकते हैं, और आपके पास सेट स्क्वायर का भी यूज कर सकते हैं। बाकी मैं बात करूं आपके पास यहाँ पर, तो इस चीज का यूज करना आप भूल जाइए। अब आप क्या करें यहाँ पर, बस इसका यूज क्या लेना है आपको यहाँ पर एंगल को मेजरमेंट करने के लिए, क्या आपने जो एंगल बनाया है वो करेक्ट आया या नहीं आया, यस सिर्फ चेक करने के लिए, तो उस चीज के लिए आप इसका यूज करें, बाकी चीजों के लिए यूज ना करें। क्योंकि अब आप यहाँ पर बड़ी क्लासेस में आ रहे हैं, जैसे जैसे आप क्लास के इंक्रीज करेंगे, जैसे मैं बात करूँ क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ के बारे में बात करूँ तो वहां पर इसका यूज बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको सारा काम इससे या फिर स्केल्स के साइज से करना है। क्लियर? ये दो चीजें मिलेंगी आपको यहाँ पर, कंपास की हेल्प से और स्केल की हेल्प से। यदि आपने इसका यूज किया तो आपके मार्किंग कर सकते हैं, इसलिए हमें इसका यूज करना आपको छोड़ना पड़ेगा। छोटे छोटे एंगल्स कैसे बनाते हैं वो सब चीजें सीखनी पड़ेगी। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे क्लास के अंदर, ओके, जैसे जैसे हम जिस चैप्टर्स के अंदर आगे बढ़ेंगे तो जितनी भी चीजें इससे रिलेटेड यूज आने वाली है, जैसे एंगल कैसे बना सकते हैं, यस, लाइन सेगमेंट को कैसे कट कर सकते हैं, ये सारी चीजें हम सीखते रहेंगे। क्लियर? तो मिलते हैं हमारे अब अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, जहां पर बेसिकली अब हम ट्रायंगल को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, आपके पास यहाँ पर बात करें पैरेललोग्राम को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ पर बात करें रेक्टेंगल को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, ये सारी चीजें सीखने वाले हैं। क्लियर? तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.